दोस्तो स्वागत है आप सबका रोजाना जिंदिगी के इस नए वीडियो में इस वीडियो में हम जानेंगे सोने से रिलेटेड वास्तु के बारे में दोस्तो एक आदमी अगर रोज आठ खंटे सोता है तो साल में वो करीबन चार महीने सोकर बिदाते हैं ये हमारे जिंदिगी का एक इंटेग्रल पार्ट है आप इसे अववाइट नहीं कर सकते किसी भी व्यक्ति को स्वास्त रहने के लिए अच्छी नीन लेना बहुत जरूरी है पूरी नीन लेने से शारीरिक के साथ साथ मानसिक स्वास्त भी अच्छा रहता है हमारे धार्मिक गरंथों में भी सोने के सही प्रकिरियाएं और कुछ नियम कानून बताए गए हैं आज इस वीटियो में हम जानेंगे ऐसे ही कुछ बातों के बारे में लेकिन आगे बढ़ने से पहले अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वास्तो के अनुसार उत्तर दिसा की तरफ कभी भी सिर रख करके नहीं सोना चाहिए वास्तो में सोने के लिए उत्तर की दिसा को अशुख माना गया है इस दिसा को नाकारात्मक उर्जा का स्रोत माना गिजाता है उत्तर दिशा की ओर सोने से व्यक्ति को कई बड़ी बिमारिया का सामना करना परता है यो निंद से वंचित रहता है जो व्यक्ति उत्तर की ओर सिर करता है तो वह निश्चित रूप से मिर्थ्यू के भगवान को आमंत्रित करता है उत्तर दिशा की ओर केवल मिर्त शरीर का सिर रखा जाता है वास्तो में दक्षिन की ओर सिर रख कर सोना अत्यधिक शुब माना गया है अच्छी निंद के लिए इस दिशा को बहुत उत्तम माना गया है इससे सुख और सम्रिधी, अच्छा स्वास्त, सौभाग, सफलता और धन में विर्धी होती है जो व्यक्ति ववसाय राजनिती या पेशेवर छेत्र में हैं उसे आदर्स रूप से दक्षिन की ओर सिर रख करके सोना चाहिए माना जाता है कि इससे उनकी दक्षिता और सही निर्ण लेने की छमता में सुधार होता है और मन को शान्ती मिलती है इस दिशा को साकारात्म कुर्जा के स्रोत के रूप में माना जाता है वही पुर्व दिशा की ओर सीर रहकर सोने से स्मरन सक्ती एकागरता और अध्यात्मिक्ता की ओर जुकाओ बढ़ता है वास्तु के अनुसार इस दिशा की ओर सीर करके सोने से विद्या और करियर के नए अफसरों की प्राप्ती होती है वास्तो विसी सग्यों का कहना है कि स्वस्त नीन पाने के लिए हर व्यक्ति के लिए सबसे अच्छी दिशा पुर्व दिशा है इस दिशा से शरीर को सभी प्रकार की साकारात्मकुर्जा मिलती है जो व्यक्ति तनाव गरस्त या चिंता से पिरित हैं उसे पक्षिम दिसा की ओर सिर रख कर सोना चाहिए वास्तो के अनुसार इससे मन को सांती मिलती है दोस्तो कहा जाता है कि रात को सोते समय कोछ चीजे अपने पास नहीं रखनी चाहिए क्योंकि ऐसा करने से व्यक्ति की कुंडिली में दोस उत्तपन हो सकता है इससे भारी मात्रा में नकारात्मक उर्जा निकलती है जो किसी की प्रगती, वेवसाय और करियर पर नकारात्मक प्रभाव डालती है अब जानेंगे कि सोते वक्त की चीजों को बिस्तर या तकिये के नीचे नहीं रखना चाहिए वास्तु सास्तर के अनुसार रात को सोते समय सोने के आभुसन पास में नहीं रखने चाहिए अशुक माने जाते हैं जो लोग बिस्तर के पास या तकिये के नीचे सोने के आभुसन रखते हैं, उन्हें बहुत गुसा आता है, जिससे रिस्तों में खटास आ जाती है। अक्सर देखा जाता है कि लोग अपने बिस्तर के पास शीशा रख देते हैं, लेकिन ऐसा नहीं करना चाहिए, क्योंकि सीसे से निकलने वाली नकारात्मकुर्जा व्यक्ति की लव लाइफ पर बुरा असर डालती है। इसके साथ ही रात में डड़ाबने सपने भी आते हैं। अक्सर देखा जाता है कि कई लोग रात को पढ़ते पढ़ते सो जाते हैं और विस्तर पर किताब रख देते हैं। लेकिन वास्तो के अनुसार ऐसा नहीं करना चाहिए, क्योंकि इससे करियर पर नकारात्मक प्रभाव परता है। इसके अलावा अपनी पढ़ाई से जुरी चपल रखते हैं। वास्तो के अनुसार इस तरह जूते चपल पहनने से नकारात्मक उर्जा को बढ़ावा मिलता है। जिसका असर सरीर और मन पर पढ़ता है। कई लोगों को तकिये के नीचे पर्स रखने की आदत होती है। लेकिन ऐसा नहीं करना चाहिए, क्योंकि वास को सोते समय बिस्तर के नीचे जहारू नहीं रखनी चाहिए, क्योंकि वास्तो सास्तर के अनुसार ऐसा करना उचित नहीं माना जाता है। इसके अलावा आप जहारू को ऐसे जगह पर रख सकते हैं, जहां किसी की नजर उस पर ना पढ़े। उत्तर पक्षिम दिसा का कोना भी जहारू रखने के लिए अच्छा माना जाता है। इसके बजाएं आप जहारू को ऐसे जगह पर रख सकते हैं, जहां किसी की नजर उस पर ना पढ़े। उत्तर पक्षिम दिसा का कोना भी जहारू रखने के लिए अच्छा माना जाता है। इसके अलावा जहारू को कभ भी भी रसोई घर सयन कक्षिया पूजा कक्षिय के पास नहीं रखना चाहिए इससे व्यक्ति की परिसानिया बढ़ सकती हैं कपड़े में थोड़ी से फिटकरी रखकर तक ये के नीचे रखने से बुरे सपनों की समस्या दूर हो जाएगी रात को सोते समय अगर आपको सकतियों का प्रभाव कम होता है रात को सोते समय अच्छी नेंद के लिए छोटी इलाइची या शौफ को कागज या कपड़े में बांध कर बिस्तर के नीचे रखने से ग्रहों से संबंधी दोस्ट खत्म हो जाते हैं इस उपाय से मन हमेशा प्रशन रहेगा आप एक बार करके जरूर देखें दोस्तों आज के वीडियो में इतना ही आसा करती हूं आपको ये वीडियो पसंद आया होगा ऐसे ही जानकारी के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले और वीडियो को लाइक जरूर करें थैंक यू